हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम घर पे ही बनाएंगे coconut chocolate bar और इसको बनाना बहुत ही आसान होता है। इस Rakshabadhan आप अपने भाई बहनों को ये बनाकर ज़रूर सरप्राइज़ करें। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और झटपट भी बन जाती है और बहुत कम समय में घर में ही बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए आइए देखते हैं मैंने इसको कैसे बनाया है। तो सबसे पहले आप एक मिक्सिंग बाउल ले लीजिए, उसके अंदर एक कप कंडेंस मिल्क डाल देते हैं और कंडेंस मिल्क बहुत ही ईजिली ग्रोसरी स्टोर पे मिल जाता है। यहाँ पर मैंने एक कप कोकोनट पाउडर डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ मैंने टोटल दो कप कोकोनट पाउडर का यूज़ किया है। तो पहले मैंने एक कप डाला है, फिर उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर मैं दूसरा कप डालूंगी। इसका जो रेशो है वो टू इंस टू वन है, यानी एक कप कंडेंस मिल्क और दो कप कोकोनट पाउडर। तो आपको इसी तरीके से इन दोनों इंग्रेडिएंट को लेना है और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसका बार बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रे ले लिया है, उसे मैंने क्लिंग रैप से कवर कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो बटर पेपर ले लीजिए। हाथों को मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। फिर हम छोटा सा पीस लेंगे कोकोनट का और उसको हम ऐसे शेप देने की कोशिश करेंगे। तो इस इसमें परफेक्ट बात ये होती है कि हमें कोई मोल्ड नहीं चाहिए होता, आप हाथों से ही इस तरीके से इसे शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको बार की शेप दे दी है, जैसे मार्केट में चॉकलेट्स आती है ना, उसी के जैसे इसको शेप दे दी। तो एक एक करके हम सभी bars को रेडी कर लेते हैं। तो ऐसे ही शेप देते हुए मैं यहाँ पर सारे bars रेडी कर लूँगी और जब ये सब रेडी हो जाएंगे तो हम इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। जब ये बार अच्छे से सेट हो जाएंगे तो हम यहाँ पर chocolate को मेल्ट करेंगे। तो यहाँ मैंने चोको चिप्स लिए हैं, ये डार्क चोको चिप्स हैं। आप चाहे तो कंपाउंड chocolate, मिल्क chocolate, कुछ भी जो भी आपके पास हो उसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने एक बर्तन में गर्म पानी रख दिया है, उसके ऊपर मैंने अपनी chocolate वाला बाउल रखा है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको मेल्ट किया है। और इस प्रोसेस से अगर हम chocolate मेल्ट करते हैं तो हमारी chocolate जलती नहीं है। तो आप भी ऐसे ही ट्राई करिए। पानी एक बर्तन में लीजिए और उसके ऊपर ऐसे अपना बाउल रखिए, क्योंकि गैस पे रखने से कभी-कभी chocolate ज़्यादा जल जाती है या थोड़ा गड़बड़ हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर इस कंसिस्टेंसी तक हमें इस chocolate को मेल्ट करना है। और यहाँ पर जो बार है वो सेट हो गए थे, तो मैंने एक बार लिया और उसको इसमें अच्छे से डिप कर दिया। और उसके बाद अगर आप चाहें तो यहीं इसको कोई डिज़ाइन दे सकते हैं। तो मुझे ये बहुत इजी लगा, तो मैंने इसी फोक से ही ऐसे डिज़ाइन दे दिया है। तो इसी तरह से आप भी दे सकते हैं या जो भी आपको पसंद हो तो आप उस तरीके से भी दे सकते हैं, दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है एक एक करके हम ऐसे ही सारी चॉकलेट्स को रेडी कर लेंगे और फ्रिज में इसको सेट होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए सारी chocolate मैंने डिप कर ली है, अब मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी और ये मेरी जो चॉकलेट्स हैं बन के तैयार हैं और इसको बनाना बहुत आसान है, आप ज़रूर से इसको बनाएं और खाने में एकदम ये मार्केट वाली chocolate जो Bounty आती है ना उसी की जैसे लगती है। उसमें भी अंदर जो है नारियल की फिलिंग होती है और बाहर chocolate, तो बहुत मज़ा आता है इसे खाने में और आप इसको ज़रूर बनाएं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.